हेलो बच्चों, Banking एग्जाम निकालने के लिए मिनिमम आपको 20 तक की टेबल याद होनी चाहिए, पहाड़े मतलब 32 तक के स्क्वायर याद होने चाहिए और 15 तक के क्यूब याद होने चाहिए। और ये भी आपको डायरेक्ट एंड रिवर्स दोनों तरीके से याद होने चाहिए। अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ डायरेक्ट एंड रिवर्स का? सबसे पहली तो ये चीज है कि अगर जैसे कहीं पे आपके पास में ये सवाल आ गया कि 12 इंटू नाइन कितना होता है, आपको पता है बड़े आराम से याद है अगर आपको तो 108, और अगर आपको याद नहीं भी है तो बड़े आराम से गुणा कर सकते हो। जब हम बड़े-बड़े नंबर को मल्टीप्लाई करने की टेक्निक सीखते हैं तो छोटे नंबर को गुणा करना तो और भी आसान होता है, नहीं? तो ये तो हम डायरेक्ट तो कर ही लेंगे, ये बात हो गई डायरेक्ट की। अब जरा बात करते हैं कि रिवर्स का मतलब क्या है। रिवर्स का मतलब ये होता है कि किसी भी नंबर को देख के ना हम उसे आसानी से फैक्टराइज कर सके, मतलब हम ये समझ सकें कि किसके पहाड़े में आता है, किसका स्क्वायर है या किसका क्यूब है। उदाहरण के तौर पे अगर जैसे कि आपके सामने लेट से 126 आया, तो आप आपको आपके दिमाग में ये आना चाहिए कि ये जो संख्या होती है ये संख्या क्या होती है। एक तो हम इसे ये लिख सकते हैं 14 इंटू नाइन, और दूसरा इसी संख्या को हम क्या लिख सकते हैं, इसी संख्या को हम लिख सकते हैं और क्या 18 इंटू सेवन, ऐसे भी तो लिख सकते हैं। इसी तरह से अगर हमारे पास लेट से 144 है तो इसको हम एक तो ये लिख सकते हैं 12 का स्क्वायर, दूसरा हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं 18 इंटू आठ, अच्छा हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं 16 इंटू नौ। तो रिवर्स मैनर में भी आपको याद होना चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आते हैं जहां पे आपको नंबर्स को कैंसिल आउट करना पड़ता है, राइट? तो अगर हमें उनके फैक्टर्स पता है तभी तो हम इजीली कैंसिल आउट कर पाएंगे, राइट? अच्छा, जो 126 है ना, आप सोचो इसे हम एक और तरह से तो लिख सकते हैं क्या, 5 का क्यूब प्लस 1। तो कई बार नंबर सीरीज में पैटर्न ढूंढने में या Maths और DI के जो सवाल होते हैं उसमें कैंसिल आउट करने में इन चीजों का इस्तेमाल होता है। याद करना तभी तो उसका कोई मतलब है, अदरवाइज छोटे नंबर को गुणा करना तो और भी आसान रहेगा। समझ रहे हो ना? तो कभी भी याद करो, ये नहीं कि डायरेक्टली आप याद कर लो हाँ 15 इंटू सेवन वन जीरो फाइव होता है ना, दिमाग में आना चाहिए 105 दिखा, हाँ 15 सत्ते होता है, या फिर 21 इंटू पांच होता है, उस तरह से आपको वो दिखना चाहिए।